रणबीर कपूर की स्टार्टम पर भारी पड़ गया है इंडिस्ट्री का एक टॉप स्टार्ण पहचान लिया हो तो पता दें कि वो शारुख खान ही है जो फिल्म प्रमोशन के ट्रैक पर ओवर्टेक करके रणबीर दिपिका से आगे ले गए है अपनी चन्नाई एक्सप्रेस रणबीर कपूर और दिपिका बनकोन है ये जबानी है दिवानी का फेस तो शारुख खान और दिपिका की पैरिंग ला रही है चन्नाई एक्सप्रेस और आज का सबसे बड़ा अपडेट यही है कि ईद पर आने वाले चनने एक्सप्रेस ने नेक्स्ट वीक रिलीज होने वाली रणबीर दिपिका स्टार ये जवानी है दिवानी को एक बड़ी फिल्म प्रमोशन की जंग में भरा दिया है रणबीर दिपिका की फिल्म के इतने यूज प्रमोशनल कैंपेंड को भी चन्ने एक्सप्रेस ने दे दी है माँ जिसे रणबीर ना सिर्फ का भी बड़ा मान रहे थे बलकि रोज रोज प्रमोशन्स की दौर में शामिल होने पर माँ भी भी मांग रहे थे तो अब खुल कर बता ही दिया जाए कि आखिर किसकी इनसे क्या रणबीर की फिल्म को एक बड़े प्रमोशनल प्लाटफॉर्म में हाराने का काम क्या खुद रन्बीर की इंसेक्योरिटी उनके फिल्म प्रमोशन पर हावी हो गई है या फिर किसी और बात ने दिखाया है अपना सब दरसल ये पूरा मामला कारंट 2020 सीरीज के फाइनल में अपनी फिल्म को प्रमोट करने का है नेक्स संडे को खेले जाने वाले इस सीजन के फाइनल मैच में रन्बीर दिपिका के साथ अपनी फिल्म को प्रमोट करना चाहते थे लेकिन रिपोटिडली रन्बीर कपूर की ये चाहत रह गई है अधूरी क्योंकि फाइनल मैच में अपनी फिल्म को प्रमोट करने का ये मौका रंवीर को नहीं बलकि बॉलिवुड के असली बात्षा माने जाने वाले शारुख खान को मिलने जा रहा है आला कि शारुख खान की टीम पहले ही इस टॉनमन से आउट हो चुकी है फाइनल में उनकी टीम के आनी की कोई भी उमीद नहीं बची है इसके बावजूद बताया जा रहा है कि शारुख खान फाइनल मैच में मौजूद होंगे वो यहाँ एक्सप्रेस थीम वाले इस 2020 क्रिकेट सीजन के आड कैंपेन को भी जम कर प्रमोट करेंगे और साथ ही अपनी फिल्म चैनने एक्सप्रेस को भी वहीं रिपोर्टेडली रंबीर और दिपिका को इस 2020 क्रिकेट सीजन के सेमी फाइनल्स में अपनी फिल्म को प्रमोट करने का मौका मिल सकता है सौर्सस की माने तो रंबीर दिपिका ये जवानी है दिवानी के लिए बज़ क्रियेट करने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे है फिल्म में अपनी केमिस्ट्री को अपनी पास्ट लाइफ का किनेक्ट दे कर दोनोंने पहले ही इस फिल्म को होट बना दिया है ऐसे में उन्हें कारंट क्रिकेट सीजन में अगर अपनी फिल्म को सेमी फाइनल्स में भी प्रमोट करने का मौका मिलेगा तो काफी होगा वैसे भी सुनने में आया है कि फाइनल्स में शारुखान की मौजूदकी, ब्रॉटकास्टर्स की रिक्वेस्ट और उनके क्रिकेट से लॉंग असोसियेशन की वज़े से है वैसे भी सॉर्सेस आ टू भी बिलीवड फाइनल के दिन शारुखान दिपिका बड़कोन के बगएर ही चैनने एक्सप्रिस को प्रमोट करेंगे और अगर ऐसा हुआ तो जोडी बनकर फिल्म प्रमोट करने का पूरा फाइदा रंबीर दिपिका की नेक्स्ट वीक रिलीज होने वाली फिल्म को मिलेगा और शारुखान की चैनने एक्सप्रिस बाजी जीत कर भी हार जाएगी अब रंबीर खुद के दिल को बहलाने के लिए ऐसा जरूर सोच सकते हैं पर असलियत तो ये है कि क्रिकेट के मैडान पर एक बार फिर हार कर जीतने वाले शारुखान ही साबित हुए है पॉलिवड बाक्षा हार कर जीतने वाले इसलिये कि उनकी टीम पहली ही फाइनल की रेज से बाहर है फिर भी बाजीगर शारुखान के सामने चैलेंज कर ले अक्षे कुमार आ जाएं या फिर रंबीर कपूर फाइनल की बाजी तो शारुखान ही जीतते आएं है और लगता है इस बार भी यहीं हो रहा है पिरो रिपोर्ट जूम मुंबाइल